अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज की वीडियो unboxing करने वाले हैं audionic Elite E5 की। इसको आप एक वायरलेस bluetooth speaker भी बोल सकते हो। इसको आप अपने टीवी के साथ एज अ साउंड बार भी यूज़ कर सकते हो। इसको आप अपने पीसी के साथ एज अ एक्सटर्नल स्पीकर भी यूज़ कर सकते हो। अपने मोबाइल के साथ ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट भी कर सकते हो और ऑक्स केबल के साथ भी डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो। और इसके साथ साथ ये एक क्लॉक भी है और इस पर आप अलार्म भी सेट कर सकते हो। तो काफ़ी सारे इसके अंदर कूल फीचर्स आपको मिल जाते हैं audionic Elite E5 में। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इसकी प्राइसिंग बता देता हूँ। इसकी जो ओरिजिनल प्राइस है वो है 4500, 4500 रुपये। लेकिन saamaan.pk पर सेल लग रही है, एक्सक्लूसिव फ्लैश सेल है और उस सेल में ये प्रोडक्ट सिर्फ और सिर्फ आपको 2900 रुपये में अवेलेबल होगा। सेल स्टार्ट हो चुकी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको बाय करना है तो उस लिंक को फॉलो करके आप जो है सेल वाले पेज पर जा सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इसकी unboxing कर लेते हैं और देखते हैं बॉक्स में हमें क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। तो कुछ इस तरह का बॉक्स है दोस्तों। यहाँ पर audionic the sound master लिखा गया है, Elite E5 mobile speaker को मेंशन किया गया है, wireless connectivity, digital clock with alarm और RGB multi colours light को यहाँ पर मेंशन किया गया है। ओके, बॉक्स को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर हमें मिलती है हमारी डिवाइस जो कि हमारा स्पीकर है। इसको रखते हैं एक दफ़ा साइड पे। इसके अलावा आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाता है स्पीकर के लिए। एक आपको यहाँ पर चार्जिंग के लिए केबल मिल जाती है USB type A to micro USB वाली। इसके साथ साथ आपको एक ऑक्स केबल मिल जाती है यहाँ पर और साथ में आपको एक साल का वारंटी कार्ड भी मिलता है। तो एक साल की ऑफिशियल वारंटी आपको मिल जाती है audionic Elite E5 के साथ में। तो दोस्तों बॉक्स को कर देते हैं साइड पे और अपने जो स्पीकर्स हैं इनको यहाँ से निकाल लेते हैं बाहर और देख लेते हैं कि कैसी क्वालिटी है यहाँ पर स्पीकर्स की। तो ये हैं जनाब audionic के Elite E5 speakers. यहाँ पर सामने की तरफ अगर आप देखेंगे तो audionic की यहाँ पर ब्रांडिंग दी गई है। ये स्पीकर है आपका सामने की तरफ। ऊपर की तरफ यहाँ पर कुछ बटन्स दिए गए हैं, प्ले पॉज का है, मोड्स का बटन है, बैकवर्ड फॉरवर्ड करने के लिए, प्लस माइनस का बटन है, वॉल्यूम इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए सेट का बटन है और एक यहाँ पर I think कि ये जो लाइट नीचे आपको मिलती है उसकी जो ब्राइटनेस है उसको कम ज़्यादा करने के लिए। ये मज़ीद हम चेक कर लेंगे कि ये बटन किस लिए है। बैक साइड पे अगर आप यहाँ पर देखें ऑन ऑफ की आपको दी गई है, ऑक्स के लिए एक आपको जगह दी गई है। इसके अलावा USB के लिए जगह दी गई है जहाँ पर आप USB लगा सकते हो और उसके ऊपर आपको माइक्रो SD card की स्लॉट भी दी गई है जहाँ पर आप SD card भी लगा सकते हो और DC 5 volt की यहाँ पर एक इनपुट दी गई है जहाँ पर आप इसको चार्जिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। तो वेट भी काफ़ी मुनासिब है, इतना ज़्यादा हैवी नहीं है और साइज़ भी काफ़ी कमाल का है दोस्तों। एज अ साउंड बार आप यूज़ कर सकते हो अपने टीवी के साथ में। और इसके अंदर जो मल्टी कलर की लाइट है ये बहुत कमाल की चीज़ है और ये आपकी जहाँ पर भी आप इसको रखोगे वहाँ पर ये डेफिनेटली खूबसूरती में भी इजाफा करेगा। अच्छा, इसकी लेंथ एक बार चेक कर लेते हैं कितनी लेंथ यहाँ पर आपको मिलती है। तो इंच टेप यहाँ पर मेरे पास पड़ी थी, तो देखते हैं यहाँ पर। तो 16 इंच जो है इसकी लेंथ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं 16 इंच का जो है ये स्पीकर है। ओके दोस्तों, अब बात करते हैं कि आपको किस तरह से यूज़ करना है। तो सबसे पहले तो आपने इसको पावर ऑन करना है और बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर ब्लूटूथ मोड जो है सेट होता है। तो जैसे ही आप इसको ऑन करते हो
Bluetooth mode.
तो ये आपको बताएगा ब्लूटूथ मोड में है अभी। उसके अलावा अगर आप इसको Change करना चाहते हो मोड्स को, तो यहाँ पर जो M का बटन है इसका यूज़ करके आप मोड्स चेंज कर सकते हो।
Bluetooth connected.
देखिए मैं इसको प्रेस करता हूँ
FM mode.
तो ये FM mode में चला गया। अभी ये FM radio इसने चलाना स्टार्ट कर दिया है। तो अगर आप किसी ऐसी जगह पे हो जहाँ पर FM work करता है तो आप FM radio भी इसको यूज़ करके सुन सकते हो।
Bluetooth mode.
अब ब्लूटूथ मोड में है तो आप अपने डिवाइस पे आपने जाना है, सिंपली ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है और यहाँ पर आपको एलीट साउंड बार के नाम से नेम शो हो जाएगा, उसको आपने कनेक्ट कर देना है।
Bluetooth connected.
जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ऊपर शो कर देगा कनेक्ट हो चुका है और कितनी बैटरी अभी बाकी है इस साउंड बार की, ये तमाम इन्फॉर्मेशन आपको शो हो जाएगी। अभी एक बार इसका थोड़ा सा मैं आपको साउंड क्वालिटी टेस्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर यूट्यूब में NCS music मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है, तो इसको चलाते हैं। अच्छा, अभी ये 50% साउंड है, तो ये चीज़ आपने नोटिस करनी है, अभी फुल साउंड नहीं है। ये जो बटन है प्ले पॉज का, यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो, यहाँ से आप प्ले कर सकते हो म्यूज़िक। अगर आपको पॉज करना है तो आप इस बटन का यूज़ करके भी पॉज कर सकते हो, तो ये एक अच्छा फीचर है। इसके अलावा नेक्स्ट भी आप कर सकते हो। अगर आप नेक्स्ट वाला प्रेस करते हो तो यहाँ से ऑटोमेटिकली यूट्यूब पे हो, किसी भी एप्लीकेशन पे हो, आप नेक्स्ट करके नेक्स्ट जो ट्रैक होगा, जो भी नेक्स्ट यहाँ पर आ रहा होगा वो चल जाएगा। तो इन बटन्स का आप यूज़ कर सकते हो ईजीली। अच्छा, ये 50% वॉल्यूम था, इसको मैं एक बार फुल करके भी आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि इसकी साउंड क्वालिटी आपको कैसी मिलने वाली है। तो साउंड क्वालिटी दोस्तों बहुत ज़बरदस्त है, यहाँ पर काफ़ी लाउड और काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की बेस आपको यहाँ पर मिल जाती है। तो अमेजिंग किस्म की साउंड क्वालिटी आपको यहाँ पर मिलने वाली है।
ओके, अब क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पर ऑक्स केबल जो है इसका यूज़ करके मैं आपको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर ऑक्स के लिए अलग से आप मोड में सेलेक्ट नहीं कर सकते, मतलब एम का जो बटन है ये सिर्फ दो मोड्स में ही चूज़ कर सकते हो आप, ब्लूटूथ या फिर FM वाले में। लेकिन ऑक्स कैसे वर्क करेगी, आप अपनी डिवाइस के साथ ऑक्स केबल लगाइए और फिर एक जो इसका एंड है वो अपने स्पीकर में लगाइए।
Aux mode.
तो जैसे ही आप स्पीकर में लगाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली उसको ऑक्स मोड में ले जाएगा। और इसी तरह यहाँ पर USB और SD card का भी ऑप्शन है। जैसे ही आप SD card यहाँ पर लगाओगे ऑटोमेटिकली SD card को रीड करना शुरू कर देगा, USB लगाओगे ऑटोमेटिकली USB को रीड करना शुरू कर देगा। तो इसमें आपको मोड सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है ऑक्स के लिए और SD card के लिए।
Bluetooth mode.
और जैसे ही आप ऑक्स केबल को यहाँ से निकालते हो तो ये automatically Bluetooth mode में चला जाएगा।
Bluetooth connected.
ब्लूटूथ मोड में जाने के बाद जो भी डिवाइस यहाँ पर इसके साथ पेयर हुई भी होगी उसके साथ ऑटोमेटिकली ये कनेक्ट हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर सबसे जो खूबसूरत चीज़ मुझे लगी है वो है यहाँ पर नीचे की तरफ एक आपको मल्टी कलर वाली RGB light जो है यहाँ पर दी गई है, जो कि बहुत ही खूबसूरत जो है लुक प्रोवाइड कर देती है। आप इसको कहीं पर भी रखते हो वहाँ पर एक खूबसूरत लुक प्रोवाइड कर देती है। अच्छा, यहाँ पर ये जो बटन है ब्राइटनेस का, यहाँ पर जो निशान बना हुआ है, इसका यूज़ करके आप लाइटिंग को चेंज कर सकते हो। अभी यहाँ पर देखें ये डिफरेंट लाइट्स आ रही हैं, ब्लू है, ग्रीन है, इस तरह रेड है, तो डिफरेंट लाइट्स आ रही हैं। अभी मैं इसको प्रेस करता हूँ तो ये अभी एक लाइट पे जो भी लाइट उस टाइम पे होगी उसके ऊपर ये सेट हो जाएगा, सिर्फ वही लाइट जलेगी, चेंज नहीं होगी। उसके बाद मैं दोबारा से इसको प्रेस करता हूँ तो अब ये दोबारा से लाइट्स चेंज होना स्टार्ट हो गई हैं। ये इसका दूसरा मोड है, एक अलग से है, उसके अंदर मेरे ख्याल ब्लू, ग्रीन और इस तरह के हैं, और ये वाला जो मोड है इसमें अलग कलर है, तो ये दोनों अलग अलग हैं। और एक बार और अगर मैं इसको प्रेस करता हूँ तो ये ऑफ़ हो जाएगा, अभी कोई लाइट भी यहाँ पर नहीं चलेगी, तो इसको आप ऑफ़ भी कर सकते हो। और दोबारा से प्रेस करता हूँ तो ये अगेन जो है स्टार्ट हो जाएगी चलना और डिफरेंट कलर्स यहाँ पर शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सा एक फीचर है यहाँ पर। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको क्लॉक मिल जाता है, आप जो है टाइम सेट कर सकते हो यहाँ पर, इसको एज अ क्लॉक भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा, टाइम सेट करने के लिए यहाँ पर सेट का बटन दिया गया, यहाँ पर इसके ऊपर सेट लिखा हुआ है। इसको अगर आप लॉन्ग प्रेस करते हो
Set the clock.
यहाँ पर आप देखें ये जो है ब्लिंक होना स्टार्ट हो गया। आप जो है यहाँ से सेट कर सकते हो। इसके बाद अगर आपको आवर्स वाला करना है तो ये क्लिक करोगे तो आवर्स वाला ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इस तरह से टाइम सेट कर सकते हो। अगर आपको अलार्म लगाना है तो वो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, अलार्म भी लगा सकते हो। सेट वाले ही बटन को आपने प्रेस करना है, Alarm जो है ऑन हो जाएगा, और इसी को प्रेस करके अलार्म को आप ऑफ कर सकते हो।
Alarm on.
अभी जो अलार्म आपने सेट करना है इसको long press करेंगे आप तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 10:06 का अलार्म लगा हुआ था।
Set alarm.
अभी मैं यहाँ पर अलार्म चेंज करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि अलार्म कैसे यहाँ पर मतलब अगर अलार्म का टाइम होता है तो किस तरह से बजेगा। ओके, अभी 10:47 हुए हैं और 10:48 का मैंने अलार्म लगाया। तो अभी जैसे ही 10:48 होंगे तो ये अलार्म जो है स्टार्ट हो जाएगा।
Speaker mode, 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 speaker.
तो ये था अलार्म जनाब, जैसे ही 10:48 हुए हैं तो अलार्म जो है स्टार्ट हो गया। तो इस तरह से आप जो है अलार्म भी लगा सकते हो इस साउंड बार पर। दोस्तों इस साउंड बार को, इस ब्लूटूथ wireless speaker को किस तरह से यूज़ करना है आप लोगों को समझ आ गई होगी। अच्छा, इसके अलावा एक और फीचर भी है यहाँ पर, ब्लूटूथ कॉल भी आप रिसीव रिजेक्ट कर सकते हो या कॉल कट करनी है तो कट कर सकते हो। उसका क्या तरीकाकार है, यहाँ पर जो प्ले पॉज वाला बटन है इसका यूज़ करके अगर आपको कॉल आती है, आपने रिसीव करनी है तो शॉर्ट प्रेस करोगे आप, इसको थोड़ी देर के लिए प्रेस करोगे तो आपकी जो कॉल है वो रिसीव हो जाएगी। अगर आप इस बटन को लॉन्ग प्रेस करते हो तो कॉल जो है वो बिज़ी हो जाएगी, मतलब कॉल कट हो जाएगी, रिसीव नहीं होगी। और अगर आप कॉल सुन रहे हो, कॉल चल रही है और आपकी बात ख़त्म हो गई है और आप कॉल कट करना चाहते हो तो फिर आप अगेन इसको शॉर्ट प्रेस करोगे तो आपकी कॉल जो है कट जाएगी। तो इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो मल्टी फंक्शनल स्पीकर है दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त किस्म के यहाँ पर फंक्शंस आपको मिल रहे हैं और जो साउंड क्वालिटी है बहुत अमेजिंग है। आपको मैंने सुनाई भी है, 50% पे भी बहुत ज़्यादा लाउड साउंड है यहाँ पर, और अगर आप इसको 100% कर देते हो तो बहुत ज़्यादा लाउड साउंड आपको प्रोवाइड कर देता है। बड़े ड्राइवर यहाँ पर लगाए गए हैं। इसके अलावा यहाँ पर 2400 mAh की बैटरी दी गई है जो रिचार्जेबल बैटरी है। तो आपको ये ज़रूरत नहीं है कि आपको इसको इनपुट देनी ही देनी है तभी आप इसको चलाओगे, नहीं, आप इसको कहीं पर लेकर जा सकते हो कि पार्टी वगैरह में आप जा रहे हो तो वहाँ पर आप इसको चार्ज करके उठा के लेके जा सकते हो और इजीली अपने मोबाइल्स के साथ या किसी भी डिवाइस के साथ ब्लूटूथ के ज़रिए कनेक्ट करके या ऑक्स केबल के ज़रिए कनेक्ट करके आप इस पर सॉन्ग्स वगैरह चला सकते हो। दोस्तों आप लोगों को कैसे लगे हैं Audionic Elite E5 Bluetooth wireless speaker, comment box में हमें ज़रूर बताइएगा। सेल स्टार्ट हो चुकी है, 4500 रुपये वाले स्पीकर इस सेल में सिर्फ आपको 2900 रुपये में मिलेंगे। तो अगर आप बाय करना चाहें तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए और इन स्पीकर्स को बाय कीजिए। आज के लिए दोस्तों इतने ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।